तो दोस्तों स्वागत है Naya Approach चैनल में। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक एजुकेशन मिनिस्ट्री से एक रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया कि स्कूल से निकलने वाला हर बच्चा अब क्या होगा, पहुंचेगा Higher education की ओर। यानी अब क्या हो रहा है कि जो उच्च शिक्षा है अब उसकी तरफ बढ़ाया जाएगा बच्चों को। उच्च शिक्षा यानी Higher education, Higher education. अब कह रहा है कि जो एजुकेशन मिनिस्ट्री ने 2035 तक इन्होंने कहा है कि उच्च शिक्षा 50% बढ़ाना, यानी जितने भी पास आउट होंगे जो स्कूल से बच्चे जो ग्रेजुएशन में जो एडमिशन लेंगे उसमें कराए अब Higher education में 50% बढ़ाना। यानी अभी जो इसका देखा जाए तो 27% है Higher education, यानी इंडिया में इतने लोग Higher education करता है, इसको बढ़ा के 2035 में 50% करने का लक्ष्य रखा गया है। तो ये कैसे होगा, तो आप देखेंगे जैसे प्लस टू के बच्चा होता है नॉर्मली, उसके बाद ग्रेजुएशन करता है, ग्रेजुएशन में कोई साइंस करता है, कोई आर्ट करता है। तो इसमें अब बात हो रही है कि जो चार साल का इसमें कोर्स होगा, यानी ग्रेजुएट का अब क्या होगा, चार साल का कोर्स होगा। अब चार साल में क्या होगा कि इसके साथ साथ स्किल्ड पे फोकस किया जाएगा, यानी स्किल्ड पे फोकस किया जाएगा और इसके साथ साथ इंटर्नशिप, इंटर्नशिप यानी देखिए स्किल्ड पे फोकस होगा और प्लस इंटर्नशिप मतलब प्रशिक्षण दिया जाएगा, ट्रेनिंग दिया जाएगा। अगर जिस चीज़ की पढ़ाई हो रही है उसकी ट्रेनिंग दी जाएगी। तो Higher education में क्या होगा कि बहुत बड़ा चेंजेज लाने का कोशिश किया जा रहा है। और ये जो चेंजेज आ रहा है एनईपी यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 है, इसी का ये रूप है। और इसी में अब हो रहा है कि ग्रेजुएट वालों बच्चों को चार साल में होगा पढ़ाई के साथ साथ एक अलग से उसमें कोर्स चलेगी जिसमें स्किल्ड और इंटर्नशिप कराया जाएगा, अलग अलग कामों के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। तो Higher education में जो फोकस किया जा रहा है, किस पे फोकस किया जा रहा है, तो आप देखिए मेडिकल हो गया और प्लस इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग मेडिकल और इंजीनियरिंग में ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। तो आपको पता होगा कि हमारे देश में जो मेडिकल और इंजीनियरिंग की है ये ज़्यादातर आप देखेंगे जो हमारी जो स्थिति है अभी खास करके इंजीनियरिंग में आप देखेंगे इसमें क्वालिटी वो नहीं दे पाते हैं। यानी जो स्किल्ड की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं काफ़ी कम है, क्योंकि ऐसे लोग जो Higher education करने के बाद जाते हैं तो उन्हें जॉब अच्छा नहीं मिल रहा है, क्योंकि उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं होती है। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है पूरी तरह थ्योरेटिकल पढ़ाई होती है, इसकी वजह से क्या होता है कि कहीं ना कहीं उसको कमी होती है। और इसमें जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, खास करके आप नीचे वाले कॉलेज में देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे बहुत ज़्यादा जो फैकल्टी रखा जाता है अच्छी क्वालिटी नहीं होती है, जिसके कारण उसका जो प्रोडक्ट होता है वो अच्छा नहीं हो पाता है। इसीलिए क्या होता है कि स्टूडेंट अच्छे नहीं हो पाते हैं, इसीलिए उनकी डिमांड कम होती है। तो अब सरकार क्या कर रही है कि इसको प्रॉपर अगर कॉलेज के टाइम में ही अगर ये स्टार्ट कर देती है, ग्रेजुएशन में ही स्टार्ट कर देती है, तो इसका परिणाम क्या होगा, और बेटर होगा। और ये क्यों डिसाइड किया है, क्योंकि 27 परसेंट है पूरी दुनिया में अगर बात किया जाए तो इंडियन जो स्टूडेंट है हायर स्कूल में या Higher education में काफ़ी डिमांड होती है जॉब के लिए, लेकिन हमारे यहाँ क्या है, Higher education बहुत कम है, लिमिटेड है। इसी वजह से क्या हो रहा है कि अब इसमें स्टडी जो आया है कि बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि आप देखेंगे हमारे यहाँ जितनी जॉब क्राइसिस है, जितना यूथ है, उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, सस्टेन नहीं कर पा रहे हैं, किसी जॉब को, इस यूथ को जॉब नहीं मिल पा रहा है। आप देखेंगे यहाँ पे जो नॉर्मली अब दस दस हज़ार रुपये की भी सैलरी ठीक से उन लोग को नहीं मिल पाती है। एक नॉर्मल जो स्टूडेंट है उसकी आप बात करिएगा तो दस हज़ार रुपये भी सैलरी मिलना मुश्किल हो जाता है। तो इसको देखते हुए क्या हो रहा है, एक तो मेहनत ज़्यादा कर रहा है और ऊपर से क्या हो रहा है, दस हज़ार रुपये की सैलरी मिलती है, वो भी बारह चौदह घंटे की काम होती है, जॉब की सिक्योरिटी नहीं होती है। इसलिए क्या किया जाता है कि इसको बढ़ाने की बात हो रहा है कि अगर हम Higher education पे फोकस करते हैं तो इस पे फोकस करने के बाद होगा तो पूरी दुनिया हमारे लिए एक ओपन मार्केट की तरह काम करेगा और जॉब यहाँ पे आपको ज़्यादा मिलेगा। इंडिया में काफ़ी कंपटीशन ज़्यादा है, लोग ज़्यादा हैं और जॉब कम है। इस वजह से क्या किया जा रहा है, इस पे फोकस किया जा रहा है ताकि लोग देश के साथ साथ पूरी दुनिया में किसी कंट्री में जाके अपना जॉब कर सकते हैं और इससे पाँच से दस गुना ज़्यादा सैलरी भी पा सकते हैं, यानी पचास हज़ार तक या एक लाख तक भी सैलरी मिल सकती है। एक नॉर्मल की मैंने बात किया कि दस हज़ार जॉब आप नॉर्मली कोई एजुकेशन करता है तो उसके बाद दस हज़ार की नौकरी भी मिलना मुश्किल होता है। तो ये मैं प्रोफेशनल की बात नहीं कर रहा हूँ, एक नॉर्मल भी बात कर रहा हूँ। तो नॉर्मल भी अगर जॉब कहीं बाहर मिलता है तो उसको कम से कम इतना सैलरी तो ज़रूर मिलेगी। तो आप देखिए कि हमारे ऊपर इतना दबाव है, गवर्नमेंट के ऊपर इतना दबाव है, क्योंकि जॉब है नहीं, खास करके प्राइवेट सेक्टर में देखेंगे जो भी है लिमिटेड है, है तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो इसको देखते हुए अगर ये अगर स्टार्ट हो जाता है तो डेफिनेटली है कि इसके पास अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिलेगी, ज़्यादा दुनिया में ओपन रहेगा तो हम जा सकते हैं। वहीं आप देखिए कि जितना भी वर्ल्ड में रेमिटेंस जो आता है, रेमिटेंस यानी विदेशों से जो पैसा आता है इंडिया में, जो कमा के वापस इंडिया में भेजते हैं, उसमें आप देखेंगे कि इंडिया वर्ल्ड में पहला कंट्री है, वर्ल्ड लार्जेस्ट है जो सबसे ज़्यादा रेमिटेंस आता है, उसके बाद चाइना का आता है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कितना बड़ा ये चीज़ है। अगर हम Higher education पे फोकस करेंगे तो यहाँ के स्टूडेंट यूथ को क्या होगा, दुनिया दुनिया में आप देखेंगे सारा क्या होगा, सारे बूढ़े हो चुके हैं। तो इंडिया यूथ है और यंग है तो इसका फ़ायदा उठा सकता है किसके थ्रू, तो Higher education के थ्रू उठा सकता है, उसको जॉब मिलेगा, वहाँ काम करेगा, डिमांड अच्छी है। तो इस वजह से क्या होगा कि वहाँ से जो रेमिटेंस है इसको आप टू कर सकते हैं या थ्री कर सकते हैं, यानी टू टाइम थ्री टाइम बढ़ा भी सकते हैं। तो आप सोचिए कि हमारे जीडीपी में कितना बड़ा ये कंट्रीब्यूट होगा, तो कहीं ना कहीं जॉब का होगा। आप देखेंगे कि सरकारी जो जॉब है, आप पूरे जितने भी Enrollment होता है उसका लेस देन एक परसेंट क्या होता है, लोगों को जॉब मिलती है। बाकी निन्यानवे परसेंट क्या हो रहा है, टोटली वेस्ट हो जा रहा है और सारा उम्र इसी में ख़त्म हो जा रहा है, किसी को जॉब नहीं मिल रही है और उसके बाद ऐसा हो जा रहा है कि वो किसी कुछ भी करने के लायक नहीं हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये क्या हो रहा है कि हमारा अगर Higher education होगा तो ऐसे जो निन्यानवे परसेंट लोग हैं कम से कम ये स्थिति नहीं होगी, यहाँ से यहाँ ये लोग शिफ्ट कर सकता है और इनको जॉब मिल जाएगी। हमारे देश की इकोनॉमी के लिए भी अच्छा रहेगा और प्लस इनकी इकोनॉमी के लिए भी अच्छा होगा। तो इस तरीके से प्लान की जा रही है। इसको आप इस एंगल से भी देख सकते हैं कि कैसे कैसे Higher education का कितना रोल है। आप देखिए इसमें डिजिटल एजुकेशन का भी बहुत बड़ा रोल है कि जिस तरीके से डिजिटल बढ़ रहा है उसमें आप इसका रोल आप देखेंगे बहुत ज़्यादा है। अब डिजिटल एजुकेशन में आप देखेंगे कि जिस तरीके से गांव को जोड़ने की बात हो रही है, जैसे हमने पढ़ा है कि इंडिया नेट प्रोग्राम जो चलाया गया है, तो इसमें क्या हो रहा है कि गांव को जोड़ा जा रहा है, इंटरनेट से, ब्रॉडबैंड कनेक्शन से जोड़ा जा रहा है ताकि वहाँ की स्पीड अच्छा रहे, तो आप घर बैठे भी Higher education कर सकते हैं। और ये जो रखा गया है, जो चार साल का कोर्स है, इसमें आपको एग्जिट और एंट्री दोनों ऑप्शन मिलेगा, यानी जब चाहे आप इसको छोड़ सकते हैं, जब चाहे इसके साथ जुड़ सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि लैंग्वेज, लैंग्वेज का कोई बैरियर नहीं है। आप देखिए कि जिस तरीके से अभी कुछ सालों में बहुत चेंजेस देखने को मिला है कि आप जिस रीजनल लैंग्वेज में भी आप तैयारी कर सकते हैं। आप देखेंगे एमपी में अभी हाल ही में जो मेडिकल की पढ़ाई हो रही है, हिंदी में पढ़ाई हो रही है, बंगाल में बंगला में पढ़ाई हो रही है, केरल में मलयालम में पढ़ाई हो रही है। तो Higher education को भी क्या किया जा रहा है, अब इजी किया जा रहा है ताकि लोग अपने रीजनल लैंग्वेज में भी इस तरीके से अपना Higher education को पूरा कर लें, कर रहे हैं लोग। तो इस तरीके से क्या होगा, अगर हम लैंग्वेज को भी बैरियर बनाएंगे तो प्रॉब्लम आएगी। अगर हम इसमें रीजनल लैंग्वेज को जोड़ देंगे तो कहीं ना कहीं हमारा गरीब, हमारा पिछड़ा हुआ जो क्षेत्र है, वैसे लोग भी Higher education को एडॉप्ट करेंगे और आगे जा कर के स्किल्ड होकर के आप देश के साथ साथ अन्य देशों में भी जॉब करने के लायक हो जाएंगे। अभी तक ये होता था कि जो जिसकी इंग्लिश अच्छी होती है या तो मेडिकल या इंजीनियरिंग में अच्छे अच्छे घर के लोग होते थे और यही लोग करते थे। लेकिन अगर इस तरीके से काम लैंग्वेज को बैरियर हटा दिया जाए तो कहीं ना कहीं क्या होगा, हमारे जो गरीब लोग हैं वो लोग भी इसको पढ़ सकता है, जिसको लैंग्वेज इंग्लिश नहीं आता है वो भी कर सकता है। तो इस तरीके से पूरी स्किल्ड की बात हो रही है कि एनईपी में इस तरीके की चेंजेस को चेंज किया जा रहा है। तो आप देखिए कि कितना बड़ा ये रामबाण साबित हो सकता है। तो यही जो पर्पस लिया है कि वो अभी जो 27 परसेंट है उसको बढ़ा करके हमको लगता है कि देखिए जैसे जिस तरीके से Higher education सिर्फ अभी प्लस टू ग्रेजुएशन की बात हो रही है कि जब कॉलेज में बच्चा जाएगा तभी Higher education लेगा, इसको कहीं ना कहीं अब ये टाइम आ गया कि आप स्कूल लेवल पे भी स्कूल लेवल पे भी आप इसको एडॉप्ट कर सकते हैं। क्योंकि स्कूल में आप देखेंगे हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है रियल में कहिए तो दो घंटे से ज़्यादा की क्लास की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। बाकी अगर पाँच घंटे और छः घंटे की क्लास होती है तो ये सिर्फ टाइम पास होता है, अदरवाइज़ कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। दो घंटे भी काफ़ी है। दो घंटा अगर स्कूल के एजुकेशन में लगाया जाए और बाकी दो घंटे क्या किया जाए, उसको स्किल्ड पे काम किया जाए, यानी Higher education या स्किल्ड पे काम करे, स्किल्ड पे, किसी चीज़ का आप ट्रेनिंग दें, उसको सिखाएं, उसको बढ़ाएं, तो कहीं ना कहीं हमारा जो स्कूल का बच्चा होता है ना, माइंड बहुत नाजुक होता है, तो वहाँ एडॉप्ट करने की क्षमता ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे अगर स्कूल लेवल पे ही अगर हम करना शुरू कर देंगे तो हमारा क्या होगा, रिजल्ट शायद इससे भी बड़ा रिजल्ट सामने आ जाए। तो अब ज़रूरत हो, क्योंकि दुनिया कर रही है, दुनिया का आप कोई भी है, जैसे फिनलैंड कंट्री है, आप देखेंगे वर्ल्ड का सबसे बेस्ट एजुकेशन सिस्टम माना जाता है फिनलैंड को। तो वहाँ पर आप जाके देखेंगे तो आप स्कूल के बच्चों को भी देख के हैरान होंगे कि स्कूल की पढ़ाई कम, यानी जो हमारा सिलेबस है उसकी कम और ज़्यादा पढ़ाई होती है, स्किल्ड पे फोकस किया जाता है, उसको ट्रेनिंग दी जाती है। अगर आठ साल पाँचवीं क्लास का भी बच्चा है तो उसको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है किसी काम को लेकर के, उसको इंटरेस्ट देखा जाता है कि किस फील्ड में वो आगे कर सकता है, आगे बढ़ सकता है, तो उसको उस तरीके से करके उसको ट्रेनिंग दी जाती है और आगे बढ़ाया जाता है। तो आप देखिए अब ज़माना गया कि अब अकबर बाबर के ख़ानदान का क्या नाम है, उसकी कितनी बीवी थी, कितनी बहन थी, कितना परिवार था, क्या था, ये सब ख़त्म करने का टाइम आ गया है। पढ़ाइए तो अब इस तरीके की पढ़ाई है कि जो हमारा स्किल को डेवलप करे, न कि हमको रटने और ये सब करने से क्या होगा। अब आप बाबर के बारे में पढ़ करके उसके बचपन का नाम क्या है, कौन सी उम्र में कौन सी उपाधि दी गई है, इससे आपका कौन सा स्किल डेवलप होगा। तो कहीं ना कहीं हमारी जो एजुकेशन सिस्टम है ना, इसमें बहुत बड़ा बदलाव करने की ज़रूरत है। जितना भी रिलेवेंट है उसको बाहर करने की ज़रूरत है, कोई ज़रूरी नहीं है। हिस्ट्री आप पढ़ाइए तो आज़ादी के बाद का भारत पढ़ा सकते हैं, या फिर एंशियंट में एक दो चैप्टर हड़प्पा वगैरह सिविलाइजेशन पढ़ा सकते हैं। बाकी जितना मेडाइबल है कोई ज़रूरी नहीं है इसको पढ़ाने का, कोई अंग्रेज को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अपना हिस्ट्री पढ़िए और साथ में अपना स्किल डेवलप करिए। इस तरीके से प्रोसेस को बनाइए ताकि आपको लगे बच्चों में भी एक इंटरेस्ट पैदा हो। और लैंग्वेज सबसे बड़ी अभी बैरियर का काम करता है। आप कोई भी किताब खोल के देख लीजिए, अगर इंग्लिश है तो इंग्लिश का प्योर इंग्लिश होता है, यानी प्योर इंग्लिश का मतलब क्या हो गया कि एकदम बिल्कुल शुद्ध हो, कि आप प्रैक्टिकल में कभी आपने बोला ही नहीं है। और हिंदी भी वही होती है कि हिंदी में भी प्योर ऐसी हिंदी होती है कि लाइफ में कभी कोई यूज़ ही नहीं करता है। तो वैसे लैंग्वेज डालने की क्या ज़रूरत है। आप हर चीज़ में सिस्टम को लिबरलाइज कर रहे हो, मॉडिफाई कर रहे हो, तो यहाँ लैंग्वेज सबसे बड़ा चीज़ है कि आप एन किताब पढ़ते हैं तो सबसे बड़ी बच्चों को प्रॉब्लम आती है लैंग्वेज की, किताब ही नहीं समझ में आता है, इसीलिए बेचारे ट्यूशन जाते हैं, वहाँ भी टीचर को भी नहीं जल्दी समझ में आता है। तो कहीं ना कहीं हमें क्या होना, जो लिखने का तरीका है वो इतना सरल होना चाहिए कि कोई भी एक बार पढ़े तो उसको समझ में आना चाहिए। ये नहीं एकदम बिल्कुल आम बोलचाल की भाषा हो जिससे कि आदमी पढ़ के खुद ही नहीं समझ में आता है। एजुकेशन का पर्पस ये नहीं कि आपको कंफ्यूज किया जाए कि आप समझ के दिखा दो कि कैसे तुम समझ रहे हो। एजुकेशन का मतलब है आपका स्किल देना है, और स्किल हमें जैसे मिलना है तो आप लिबरलाइज करके ही उसको मॉडिफाई, जैसे आप यहाँ पे कितने सारे चेंजेस आप कर रहे हैं कि इस तरीके से चार साल में है हम ट्रेनिंग देंगे, उसके बाद लैंग्वेज कोई बैरियर नहीं रहेगा, यानी आम लैंग्वेज में भी पढ़ सकते हैं, रोज जो ओरिजिनल भाषा है उसमें भी आप पढ़ सकते हैं। जब इतना आप लिबरलाइज कर रहे हैं तो किताब की जो लिखावट है, जो भाषा है, उसको क्यों नहीं सरल बनाया जा सकता है। तो मेरा कहने का मतलब यही है। तो ये जो डिजिटल है डिजिटल की ओर बढ़ रहा है। इस तरीके से सारा जो सिस्टम बना के रखा हुआ है कहीं ना कहीं पूरी तरह से मॉडिफाई करने की ज़रूरत है और बिल्कुल ये हो सकता है, ये पॉसिबल है और इसका हमें रिजल्ट भी बहुत जल्दी अच्छा मिलने को मिल जाएगा। तो इस पर आप काम करिए, बिल्कुल अच्छा मिलेगा, यही है। तो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। Thank you, thank you for watching.